प्रिया दर्शको नमस्कार आज उपस्तित हूँ आप सभी के समक्ष शीगर विवा हे तू एक चमत कारिक और सबसे अचुक उपाय को लेकर इस उपाय को आपने से कोई भी बहुती आसानी से कर सकता है और इसके परिणाम के स्वरूब आपको शीगर ही सुयोग्यवर या अगर आप भी किसी भी प्रकार से अपने धन को अपने समय को शीगर विवा करवाने के लिए लगा चुके है और अभी तक आपको परिणाम नहीं मिला है तो आपको आज का यह उपाय अवश्च से करना चाहिए इसे करने से आपको ना ही कोई भागदोड करनी पड़ेंगी बलकि इसका परिणाम यह निकलेंगा कि आपको घर बेटे ही रिष्टा प्राप्त हो जाएंगा और जो भी परिशानी आपके विवा में आ रही थी वह भी दूर हो जाएंगी यह अच्यंत सेष्ट उपाय है इसे लड़का या लड़की स्वयम भी कर सकते है और अगर माता पिता में से या फिर बहन या भाई में से कोई किसी के लिए करना चाहे अपने संतान के लिए अपने छोटे या बड़े भाई के लिए या बहन के लिए कोई करना चाहे तो आसानी से करके इसका लाव उठा सकते हैं तो इसलिए आपको यह उपाय ध्यान पुर्वक सुनना चाहिए और इसके लिए आपको वीडियो को अंततक देखना होगा आप वीडियो ध्यान पुर्वक देखते रहे, चेनल पर नए हो तो इसे सस्क्राइब अवश्चे से कर लीजिए अब आईए ज्यादा विलम बना करते हुए आपको मैं वह दिव्य और अचुक उपाय बताता हूँ इसके लिए आपको एक प्रमुख चीज की आवशक्ता पड़ेंगी कोई बड़े चीज नहीं है, बहुत आसान सी वस्तू है और वह है आपकी जन्म की तिथी अब तिथी का अर्थ है हिंदू जो तिथी आती है उसके अनुसार आपको डेटो बर्थ नहीं लेना है, केवल हिंदू पंचां के अनुसार उस दिन जो तिथी आई है वह आपको लेना है जैसे किसी का जन्म नवमी के दिन होता है, किसी का दिन पंचमी के दिन होता है इसी प्रकार जो 16 तिथिया है उनमे से आपको जो आपकी जन्म की तिथि हो वह लेना है यह आसानी से आप अपने जन्म की तारिख के अनुसार भी निकाल सकते हैं और अगर कई बार देखने में आता है कि घर की जो माताए होती है उन्हे जन्म की तारिख याद नहीं रखती। वह तिठिया ही याद रखती है कि इस तिठि को तुमारा जन्म हुआ था, पन्चमी को हुआ था या नवमी को हुआ था. इसी प्रकार आप यह देख लीजिये कि आपका जो जन्म है वह किस तिथी को हुआ है आप यह देख लीजिये और उसी तिथी से आपको एक उपाय प्रारंब करना है अब माल लीजिये किसी का जन्म दूज को हुआ है तो जब भी महिने में दूज आएंगी उस दिन से आपको यह उपाय करना है अगर किसी का एकादशी के दिन जन्म हुआ है तो आपको एकादशी से ही यह उपाय प्रारंब करना है और इसके लिए आपको यह विचार नहीं करना है कि शुक्ल पक्षका है या क्रश्न पक्षका क्योंकि एक से लेकर चौदह तक की जो तिथिया है वह त तो दो बार आ जाती है लेकिन पूर्णिमा हो या अमावस्या हो तो आपको उसी दिन से यह उपाय प्राणंब करना है अब आपको क्या करना है कि आपने सरवपथम अपने जन्म की तिथी निकाल ली अब क्या करें कि उस दिन जिस दिन आपकी जन्म की तिथी आ रही है उसी दिन अरथाद जिसे पंचमी को जन्म हुआ है तो जब भी पंचमी आ रही हो आप किसी भी पंचमी से यह उपाय प्राणनब कर सकते है क्या करना है पंचमी के दिन सुभा जल्दी उठकर इस्नान आदी करकर आपको एक मंत्र या एक पाठ का जाब करना है वह मैं आपको अभी बताने वाला हूँ आप उसे उसका जाब करिए आपको लाभ मिलेंगा एक बार पुना समझे लिजिए जब आपका जन्म जिस तिथी को हुआ है उसी तिथी से आपको यह उपाय प्राणब करना है और उस दिन जिस दिन भी यह तिथी आ रही हो उसी दिन आपको जल्दी इस्नान आदी करने के बाद एक मंत्र करना है या कर सकते हैं एक पाठ को प्राणब करना है जिस दिन भी आपका जन्म हुआ हो उस तिथी को राम रक्षा इस्तोत का पाठ करना है और एसा लगातार नो दिन करना है जिस दिन भी आपकी तिथी आती है उसी से गिनते हुए अगले नो दिनों तक आपको इसका पाठ करना है और प्रती दिन सुभ़ एक बार करना है शिर्व इतना सा प्रयोग है आप इसे करके देखे माता-पिता भी अगर कोई करना चाहे या अन्ने भी कोई करना चाहे तो वह भी कर सकते है इसका शीG रही और आप देखेंगे कि इस उपाय को करने से घर बेठे रिष्टे आ रहे है और जो भी परिशानिया थी वह दूर हो रही है तो इसलिए मेरी भी आप सबी से यही मनो कामना है इश्वर से भी मेरी यही प्रात्ना है कि आपके लड़के के लड़की के या आपके सोयम के जिसके भी विवाह में विलंब हो रहा हो वह शिग्र अतिशिग्र दूर हो जाए और इश्वर उन्हें सुयोग्यवर या वदू की प्राप्ति करवाए तो इसलिए आप भी पूर्ण शद्धा और विश्वास के साथ इस उपाय को करके देखे निश्ची थी आपका शिग्र लाइक भी करें शेर भी करें और चेनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब आवश्ची से कर लीजिए मिलते हैं फिर किसी ऐसी ही रोचक वीडियो के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद